हलके से गरम दूद में जब हम मिला देते हैं जरा सा दही और उसके बाद इसे छोड़ देते हैं फॉर सिक्स टू सेवन आवर्स या फिर ओवरनाइट तो बन जाता है दही अब सोचने वाले बात यह है कि यह दही बनता कैसे है जब हम थोड़ा सा दही इसमें मिलाते हैं तो दही में पाये जाने वाले बैक्टेरिया को हम इस दूद में ट्रांसफर करते हैं और वे बैक्टिरिया दूद में पाये जाने वाले लाक्टोस को कनवर्ट कर देता है लाक्टिक आसिड में और ये लाक्टिक आसिड दूद में पाये जाने वाले ग्लोबिूलर प्रोटीन के स्ट्रक्चर को तोड़ देता है और उसे convert कर देता है फाइब्रोस प्रोटीन में और फाइब्रोस प्रोटीन के होने की वज़े से ही हमें मिलता है करड का थिक टेक्श्चर तो बेसिक लिए 6-7 घंटे के बाद हमारा बनाया हुआ दही कुछ ऐसे सेट हो जाता है